दोस्तों आपका से चैनल पे बहुत बहुत सवागत है तो दोस्तों इस वक्त की सबसे बड़ी खबर ये है कि भारत में बैंड हो चुके चीनी आप टिक टॉक पर एक और खत्रा मन रहा है और अस्ट्रेलिया में अब टिक टॉक बैंड करने की मांग बढ़ रही है और संसत्य कमेटी बैंड पर विचार कर रही है बतादे की बीते कुछ हफ्तों में आस्ट्रेलिया और चीन में तनाफ काफी बढ़ गया है राष्ट्य सुरक्षा के खत्रे और यूजर्स के डेटा को चीन के साथ शेयर करने के मुद्दे पर आस्ट्रेलिया में टिक टॉक बैंड हो स हेराल्सन अखबार से बात करते हुए आस्ट्रेलिया के संसत ने बताया कि कई और संसत एप बैंड करने की कुशिश कर रहे हैं उन्होंने कहा कि टिक टॉक चीनी मेसेजिंग एप वीचेट भी बड़ा खतरा हो सकता है सीनेटर जैनी मेगली एस्टर ने कहा कि टिक टॉक कंपणी के वरिष्ट अधिकारी को सीनेट एंकवारी के लिए पश्थित होना चाहिए Australian Strategic Policy Institute के expert Fergus Riyan ने कहा कि TikTok पूरी तरह प्रोपगेंडा और मास सर्विलांस के लिए है उन्होंने कहा कि चीन की खिलाफ दिये जाने वाले विचार को एप सेंसर करता है और ये बीजिंग को सीधे सूचना भेजता है Fergus Riyan ने कहा कि इस पर कोई सवाल नहीं है कि पार्टी के कई सदस्य कमपुनी में है वहीं विदेशी हस्तशेप कमेटी के सदस्य किमबरली किंचिंग ने कहा कि और ये नहीं समझते कि TikTok उनकी नीजी जानकारी का कैसी इस्तमाल कर सकता है और ये चीन की सरकार कमपनियों को जानकारी शेर करने के लिए कह सकती है तो दोस्तों ऐसी खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं साथी साथ पहले आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फोन पर आजाए